Hello everyone, welcome back to our channel Yash sir's charismatic chemistry. आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये हम जो शुरू करने जा रहे हैं वो है आपके इलेवेंथ की psychology. तो इसमें जो पार्ट कवर होगा वो आपका बेस बनाएगा, क्योंकि psychology एज सच सब्जेक्ट आपको स्कूल्स में बहुत सिखाया नहीं जाता, तो ये कम्प्लीटली न्यू पूरा एक सब्जेक्ट रहता है। तो आपको अगर जो ट्वेल्थ में है या जो इलेवेंथ में जाने वाले हैं उनको इलेवेंथ की psychology पढ़नी बहुत ज़रूरी है, सो that कि आपका बेस क्लियर रहे कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। अदरवाइज फिलॉसफी क्या है, psychology क्या है, सोशियोलॉजी क्या है, इसी में हम अटके रहेंगे, ठीक है। तो इसे एक डिफरेंट ब्रांच ऑफ स्टडी समझ के हम लोग ये पढ़ेंगे। तो ये फर्स्ट टॉपिक में जो कवर करा है वो है कि स्टार्ट ऑफ psychology से लेके आज psychology कहाँ पहुँच चुका है, ये हम लोग को ट्रैवल करना है ये टाइम इस चैप्टर के थ्रू, ठीक है गाइस। तो स्टार्ट करते हैं chapter. The chapter first is story of psychology. अच्छा चैप्टर का नाम है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे स्टार्टिंग में क्वेश्चंस पूछे हैं, जैसे कि although psychology is new for us in term of study, मतलब ये रिसेंटली डिस्कवर्ड है, मतलब हम लोग बात करते थे ये सब के बारे में, लेकिन एज अ सब्जेक्ट पढ़ाई नहीं करते थे, इतना फोकस्ड होकर पढ़ाई नहीं करते थे, ठीक है। फोकस इन द सेंस जैसे साइंस हुआ, मैथ्स हुआ, ये तो बहुत two thousand three thousand years ahead से है, लेकिन ये फ्यू हंड्रेड ईयर्स का यंग सब्जेक्ट है। We are aware of this subject from our childhood because we have been observing different form of emotions, behavior, moods of human beings. Human behavior is full of diversity. जैसे गुस्से में कोई हम लोग देखें ज़्यादा रिएक्ट करता है, या कोई आ, हम बोलते हैं ना बीटिंग भी कर देता है, सेम उसी तरह जैसे कि टेंशन आता है, स्ट्रेस आता है, तो कोई कोई खाना ज़्यादा खाने लगते हैं, कोई कोई खाना एकदम छोड़ देते हैं कई दिन तक, और कोई लोग क्या करते हैं स्ट्रेस को सकम हो जाते हैं। तो इस तरह से बहुत एक ही सिचुएशन को डिफरेंट रिएक्शन आता है, ठीक है। तो ये सब हम लोग फेस करते हैं बचपन से हम लोग, और हम लोग क्या स्टडी भी करते रहते हैं। हम लोग कैसे स्टडी करते रहते हैं सबको कि समझिए अभी डैडी भड़क गए हैं किसी काम के वजह से हमारे, तो अब क्या हमारी हालत होगी, और level of work, level of गुस्सा डैडी से पता चल जाता है कि आपको कितनी मार पड़ने वाली है या कितनी डांट पड़ने वाली है, और मम्मी साथ निभाएंगी डैडी का कि आपका, तो ये आपको पता चल जाता है सिचुएशन और बिहेवियर जो बन रहा है वहाँ पे जो बनता रहता है, ठीक है। तो आप बचपन से ये सब के बारे में जानते हैं, लेकिन ऐसे एज अ वर्ड सब्जेक्ट के अंदर psychology बोलते हैं इसको, ये नहीं हम जानते। This diversity amazes when we open daily newspaper और वॉचेस और watch news on TV, we see different aspects of human behaviour. कि किसी ने किसी को बोलते हैं ना कि आ, किल कर दिया है, मर्डर कर दिया, ऐसा अलग सा एक न्यूज़ है। कहीं पे देखता है कि खुद हमारे जो जवान से बॉर्डर पे वो शहीद हो गए, तो ऐसे ऐसे हम लोग को जो मार्टर्ड हो जाते हैं। फिर अगेन कई ह्यूमंस आपस में भिड़ गए किस और किसी ह्यूमन को सोसाइटी से बाहर, तो कितने टाइप ऑफ हमारे लोग हैं, क्या क्या थॉट है उनके, इसे बहुत सारे डाइवर्स सोसाइटी अपना वो न्यूज़पेपर में ही मालूम पड़ सकता है। अगर आप देखो तो हर जगह अलग अलग, कहीं पॉजिटिव न्यूज़ रहेगी, कहीं निगेटिव न्यूज़ रहेगी, कहीं कंटिन्यूएशन ऑफ दी ओल्ड का चलता रहेगा और कहीं फ्यूचरिस्टिक होगा कि आगे क्या करना। तो सोचिए सब कुछ मिला के थॉट को रहता है कि ह्यूमंस की psychology पे डिपेंड करता है। जैसे इन्वायरमेंट को सेव करना है, अगर आपको इन्वायरमेंट को सेव करना है तो आपको ह्यूमंस का बिहेवियर बोलते हैं चेंज करने के लिए। So behaviour, what is behaviour? Behaviour is nothing but आप आगे पढ़ोगे psychology. तो सोचिए अगर फ्यूचर हमको सिक्योर करना है, psychology पढ़ना कितना ज़रूरी है। आपको एक एग्जाम्पल भी बाद में दूंगा मैं कि कैसे हम लोग psychology से अगर अच्छे से करते हैं तो हम बहुत ज़्यादा पैसा और पीस, पैसा that is money and peace कमा सकते हैं या दे, दे सकते हैं मार्केट में या लोगों को दे सकते हैं। सब examples are given below as following pictures. तो इसमें बहुत सारे पिक्चर्स हैं, कुछ क्वेश्चन रहेंगे या हम लोग को डील करना है। मैं चलता हूँ सीधा हिस्ट्री ऑफ psychology की तरफ और एक psychology का यूज़ बताता हूँ मैं आपको ताकि आप लोग अवेयर हो जाओ। जैसे कि आप वर्ल्ड बैंक का एक सर्वे था, एक सेकेंड, हम्म, वर्ल्ड बैंक का एक सर्वे था कि इंडिया में जो इंश्योरेंस प्रोडक्ट हैं, फार्मर्स के लिए जो इंश्योरेंस प्रोडक्ट आ रहे थे वो, वो लोग खरीद नहीं रहे थे, क्योंकि कितनी भी कोशिश कर लो हमारा फार्मर पहले तो अवेयर नहीं था, बहुत सारे रीजंस थे, पैसा और ये सब था, बहुत सारे दिक्कतें थी। लेकिन वर्ल्ड बैंक ने क्या बोला कि वर्ल्ड बैंक को हमने बुलाया हेल्प के लिए कि भाई ये क्या रीज़न है कि हमारे फार्मर्स इंश्योर नहीं कर रहे हैं अपने क्रॉप को, या अपने फैमिली के लिए इंश्योरेंस क्यों नहीं खरीद रहे हैं, या तो फिर बोलो कि वो लोग पैसा सेव क्यों नहीं कर रहे हैं। तो वर्ल्ड बैंक ने सर्वे करने के बाद क्या बोला कि आपके बिहेवियर में दिक्कत है। जैसे कि अगर आप एक फार्मर को बोलते हो कि आपका जो मनी है वो सेवन और एट ईयर्स में डबल हो जाएगा, ये उसको बहुत इजीली समझ जाता है। लेकिन वहीं पे आप एक फार्मर को बोलो कि आपको एट परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, over the years compounded interest मिलेगा आपको, फिर इसका फाइव ईयर एग्जिट टर्म है और उसके पहले प्री मैच्योर आप अपना मतलब सेविंग निकालने से, ऐसे बहुत सारे टर्म ला के दो फार्मर को तो वो आपकी स्कीम नहीं खरीदेगा। और ये बहुत वैलिड psychology थी हमारे फार्मर्स की, तो कोई प्रॉब्लम। तो हमने क्या शुरू किया, फार्मर्स को उसी लैंग्वेज में ट्रेनिंग देना शुरू किया, फार्मर्स को उसी सॉरी उसी लैंग्वेज में सेविंग स्कीम बताना शुरू किया जो वो समझते थे। तो गवर्नमेंट की इसी कोशिश का नतीजा है किसान विकास पत्र।
सिंपल सी बात है, सोचिए मैं इकोनॉमी की बात कर रहा हूँ कि कैसे आप पैसा कमा सकते हो अगर आप ह्यूमन का बिहेवियर और स्पेशली किसी सोसाइटी की psychology या बिहेवियर को आप नहीं जानते। तो आज किसान विकास पत्र बहुत सक्सेसफुल स्कीम है जहाँ पे किसान लोग बोलते हैं ना पैसा डालते हैं, एक ऐसा ये पेपर रहता है जिस पे लिखा रहता है किसान विकास पत्र के वी पी, अमाउंट लिखा रहता है कि दस हज़ार है कि कितने का है, और उसके पीछे टर्म लिखा होता है कितने साल में डबल हो जाएगा। तो ये देखिए कितना इजी हो गया। सेम चीज़ आपको आज जो समझ पा रहे थे seven percent interest, eight percent interest, तो फार्मर्स को सिर्फ लैंग्वेज चेंज करना था, प्रोडक्ट बिकने लगा। तो इसलिए psychology आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सोसाइटी की या इंडिविजुअल की या कंट्री की, किसी का भी। तो बिहेवियर, ठीक है, ध्यान रखना है। तो इसी नाते आपको ये सब्जेक्ट भी पढ़ना है। That psychology is a vast field of studying behavioural aspect of mankind. देखिए behavioural aspect of mankind, humans का बिहेवियर पढ़ते हैं हम इसमें। अब बिहेवियर खुद में क्या है ये भी देखेंगे हम लोग कि हर एक सब्जेक्ट मतलब हर एक वर्ड का मतलब क्या है। This makes it difficult to define psychology precisely and in concrete terms. तो ये बिहेवियर क्या होता है किसी को नहीं पता है, इसलिए हमको psychology डिफाइन करने में ना टफ हो जाता है कि अरे psychology बोलेंगे किसको हम लोग। तो वही कोशिश सब लोग करते जाएंगे कि psychology का पहले डेफिनेशन क्या था और आज क्या अनुसार डेफिनेशन फॉलो किया जा रहा है। Psychology did not emerge directly as a science, it started as a branch of philosophy and it evolved as the separate branch in later nineteen century. मतलब क्या, फिलोसफी आप लोग को पता होगी कि फिलोसफी में क्या थॉट्स होते हैं हमारे, विजडम ऑफ थॉट्स बोलते हैं, तो वो रहता है। तो ऐसा कुछ थॉट था ह्यूमन से रिलेटेड, सिर्फ कि ह्यूमन का माइंड क्या फिलोसफी का एक पार्ट था, फिलोसफी का पार्ट था कि ह्यूमन का थॉट्स कैसे रहते हैं, कोई ह्यूमन कब कौन सी एक्टिविटी करता है। तो ये सब करने के बाद हम लोग समझते थे कि फिलोसफी बोलते थे। तो उसी फिलोसफी का नतीजा है, जैसे कि आप लोग सुनते रहेंगे कि आ, गांधी या प्लाटो बोलता था कि uneducated uneducated ethical person ethical person is less damage less damageful than the educated unethical person. ये प्लाटो का बोलना था, उनका नाम आएगा इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो ये सब थॉट्स हैं, देखिए ये सब थॉट्स हैं। तो ये क्या होता है, ह्यूमन के ह्यूमन के सेंट्रिक रहे सब कुछ, तो इसको बोल देंगे कि ये psychology. अब बिहेवियर इसी से हम ऐसा क्यों करते हैं, ह्यूमन्स ऐसा क्यों करते हैं, psychology का पार्ट हो गया। फिलोसफी में और क्या होता है, नेचर के बारे में भी हम जानते हैं, उसमें नेचर क्या है, उसमें और क्या रहता है, यूनिवर्स क्या है, और एनिमल्स के बारे में भी हम सीखते जाते हैं, सोल के बारे में बात करते हैं, अपने एग्जिस्टेंस के बारे में बात करते हैं, या किसी का भी एग्जिस्टेंस क्यों है, अर्थ जैसे वो तो यूनिवर्स का ही पार्ट हो जाएगा या नेचर का ही पार्ट है, तो ऐसे तो बहुत सारे ब्रांचेस थे, लेकिन स्पेसिफिकली जो ह्यूमन के थॉट और बिहेवियर से रिलेटेड था वो हमने बाद में अलग कर दिया और इसे बोल दिया psychology या अलग से एक स्ट्रीम, क्योंकि इसको बहुत ज़रूरत है। आज हम सात बिलियन से ऊपर लोग हो गए, अब हमको हमारे बिहेवियर को नहीं जानेंगे तो पॉपुलेशन तो बढ़ती रहेगी और अर्थ खत्म हो जाएगी। तो भाई psychology पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि आप जो सब्जेक्ट लिए हो या पढ़ो रहे हो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Plato believed that knowledge is innate, whereas John Locke thought that each child is born with empty state and that knowledge is primarily acquired through learning and experience. देखिए दो लोग का आया। प्लाटो के बारे में आप लोग तो जानते होंगे, एक सेकेंड, कि सोक्रेट करके थिंकर था ग्रीक का, उसका चेला था या उसका स्टूडेंट था प्लाटो, प्लाटो का स्टूडेंट था एरिस्टोटल, एरिस्टोटल का स्टूडेंट था अलेक्जेंडर द किंग या ग्रेट, जिसको हम लोग सिकंदर बोलते हैं इंडिया में। वो जब आया था तो उसका एक विश था कि फार ईस्ट में हेवन है, तो उसको देखना था हेवन क्या, जो कोई देख नहीं पाया था। यूरोप अगर इधर है तो इंडिया इधर है, तो वो इधर से लेके इधर तक आया था। तो सोचिए आपको ऑलवेज हमेशा लाइफ में, मैं किसी एक आ, हमारे सब्जेक्ट में ही बोला था कि you always need a good guru. हमारे उपनिषद में भी बोला गया है कि आ, वहाँ पे तो पहले जैसे हमारी पोएटिक लैंग्वेज थी, जैसे कि गुरु के पैर के नीचे हमेशा ज्ञान लेते रहो बैठ के, जितना ज्ञान ले सकते हो, क्योंकि गुरु अल्टीमेट नॉलेज है। उसके बाद आप अप, अपना नॉलेज अप्लाई करते हो, फिर कहीं देखते हो रॉन्ग होता है, कहीं राइट होता है, फिर अपना एक एनालिसिस बनाते हो, लाइफ में आगे बढ़ते हो। लेकिन पहले बेसिक लेवल की नॉलेज लेना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए अगर जो भी, और मैं आपको बता दूँ वर्ल्ड में जो भी ग्रेट हुए, जितने भी लोग ग्रेट हुए, उनके जो गुरुज थे वो बहुत ग्रेट थे। पहली बात तो मौर्यन एम्पायर ले लो, मौर्य का गुरु था चाणक्य, नेहरू के गुरु थे गांधी, खुद हमारे नेहरू प्लस इवन सरदार वल्लभ भाई पटेल के भी गुरु वही थे, गांधी ही थे। ठीक है, तो जितने भी ग्रेट लीडर्स हुए हैं सबके एक अच्छे से टीचर या गुरु बोल सकते हो। तो देखिए ये कितना सोक्रेट लाइक द ग्रेट, आप इनकी फिलोसफी सुनोगे तो बाप रे बाप शौक में रह जाओ कि इतने साल पहले कैसे लोग इतनी बातें कर सकते हैं। तो हम आज जो पढ़ रहे हैं प्लाटो, तो प्लाटो क्या बोलते थे कि इंसान पैदा होता है तभी उसके पास इनेट, पैदा होते समय नॉलेज रहता है, कुछ रहता है। जैसे कि अगर माँ बाप साइंटिस्ट हैं, दिमाग से तेज हैं, तो बेटा भी दिमाग से या बेटी भी दिमाग से तेज रहती ही है। और अगर समझे मॉम एंड डैड समझे स्पोर्ट्स पर्सन है, तो जो बेटी है वो भी स्पोर्ट पर्सन हो सकती है, मतलब ये स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स के कैरेक्टर इसके अंदर होंगे। ठीक है, तो ये तो हम लोग ऐसे बायोलॉजी से भी बोल सकते हैं कि आपका कोई एक्टिविटी बार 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 कई जनरेशन तक करते रहो तो इवोल्यूशन होके क्या हो जाता है, आपका वो पार्ट स्ट्रांग हो जाता है। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं जैसे कि बहुत सारे जो वाइट पीपल और ब्लैक पीपल में फ़र्क बहुत होता है। ये कहीं अपर हैंड वाइट पीपल का होता है, कहीं ब्लैक पीपल का होता है। तो ये क्यों होता है? क्योंकि बहुत साल तक कुछ एक्टिविटी ब्लैक पीपल लोग कर रहे हैं, कुछ वाइट पीपल लोग कर रहे हैं। जैसे कि देखिए नॉस्ट्रिल्स, देखिए नॉस्ट्रिल्स ब्लैक पीपल के, ये फ्लैट होते हैं और बड़े होते हैं, इसका रीज़न होता है। तो ये सब बहुत टाइम तक होता है। तो इसी हिसाब से वो बोल रहे थे कि अगर स्पोर्ट्स पर्सन मॉम डैड होंगे तो बेटी बेटा भी स्पोर्ट्स हो सकते थे, ये प्लाटो का कहना था। लेकिन जॉन लॉकी क्या बोलते थे, बोलते थे कि नहीं, जो बच्चा पैदा होगा ना, जॉन लॉकी ये अलग थिंक करते हैं कि जो बेबी बॉर्न होता है वो एम्प्टी रहता है, आप जो चीज़ उसके दिमाग में डालोगे वही होगा। जैसे कि अब देखिए मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको थियरीज प्रेजेंट कर रहा हूँ, आप प्रो एंड कॉन्स खुद से लगा सकते हो कि ये प्लाटो गलत कैसे था, प्लाटो गलत थियरी कैसे, मतलब वो बोलते थे ना हमारा सुपर थर्टी में कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा, तब तो कि राजा के बेटे के अंदर ही राजा के किंग बनने की क्वालिटी है, फिर तो ऐसे कभी कोई दूसरा ऊपर आ ही नहीं पाएगा। तो ऐसा तो होता नहीं है, ऑलवेज हर कोई किसी में किंगशिप या लीडरशिप के कैरेक्टर होते ही है, सिर्फ उसको क्या कोई एनालाइज करके ऊपर आ चुका रहता है और किसी को पता नहीं रहता है कि वो लीडर है भी कि नहीं। तो वहाँ पे प्लाटो फेल हो जाता है। वहाँ पे जॉन लॉकी का सही पड़ जाता है कि नहीं, आप बेबी के दिमाग में जो, अगर यही बेबी, दो बेबी ले लो और अमीर वाले को गरीब के घर में रख दो और उसके खाने पीने के वांदे रहेंगे, तो वो बेचारा क्या ट्राई करेगा ज़िंदगी में, सिर्फ और सिर्फ कैसे भी पेट भरने के तरीके खोजेगा, बाद में भले इवॉल्व हो जाए। लेकिन अगर वही गरीब बच्चे को अमीर घर में रख दो तो वो क्या करेगा, वो रिच बिहेव करेगा, वो अलग अलग चीज़ों के लीडरशिप के बारे में देखेगा और सब चीज़ों के बारे में सोचेगा। दोनों थियरी वर्ल्ड में चलती है, मैं आपको बता दूं, आप अभी दिमाग लगा रहे हो कि कौन सी थियरी से, दोनों थियरी चलती रहती है हमेशा। कुछ लोग क्या लेफ्ट साइड लेते हैं, कुछ लोग राइट साइड। तो बस आपको ध्यान रखना है कि ग्रेट लोग जब बात करें तो वो डिबेट बहुत फ्रूटफुल होता है। तो दो ग्रेट लोग बोल रहे थे, अलग अलग थॉट दिए, तो वहाँ से हम आगे बढ़ते हैं कि पहले ही क्या हुआ, कॉन्ट्राडिक्शन चालू हो गया था। पहला ही कॉन्ट्राडिक्शन किससे चालू हो गया था? अब देखिए ये बोलते हैं कि अब ये नॉलेज को क्यों बोले कि ह्यूमन के दिमाग में जो नॉलेज आएगा, देखिए हम कैसे करते हैं, पहले हम नॉलेज लेते हैं, नॉलेज लेने के बाद हम सोचते समझते हैं और उसको अप्लाई करते हैं। अप्लाई करने के बाद कुछ गलतियां होती हैं और कुछ चीज़ें सही हो जाती हैं, तो इन दोनों का मिलाकर फिर हम लोग सीखते हैं कुछ, फिर अप्लाई करना, तो लाइफ ऐसे। लेकिन नॉलेज पहले गेन करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसीलिए वो psychology में सबसे बेसिक चीज़ है, चीज़ है कि नॉलेज पहले गैदर करना, कि मैं ऐसा सोचता क्यों। तो ये बोल रहे हैं कि जो नॉलेज एक है, जो चीज़ ही है, वो मॉम डैड से ही आ जाती है, प्लाटो बोलते हैं। और जबकि हमारे जॉन लॉके बोलते हैं कि नहीं भाई, आ, बच्चा सीखता है सोसाइटी से, अपने मॉम डैड से, अपने रिलीजन से सीखता है, अपने दोस्तों से सीखता है और अपनी वाइफ से सीख सकता है, किसी से भी सीख सकता है।
ठीक है, अगर बड़ा है मतलब अडल्ट होगा तब शादी होगी, सॉरी। द फर्स्ट, अब साइंस ऑफ सोल क्या होता है? अब देखिए सोल, कुछ लोग बोलेंगे कि सोल नाम की चीज़ नहीं होती है, कुछ लोग हमारे यहाँ पे मतलब बोलते हैं ना डिबेट में स्मार्ट बनते हैं, लेकिन भाई सोल पे भी क्या बोलते हैं डिस्कशन जरूर होता है, भले ये साइंस है। देखिए ये साइंस का ही पार्ट है psychology, सोशल साइंसेस का, तो डिस्कशन तो होगा, ठीक है। The first attempt to define psychology was made on the basis of terminology use. The word psychology was derived from two Greek words, psyche और साइक और लोगोस। लोगोस मतलब पढ़ाई होता है, साइक मीन्स सोल और माइंड, देखिए सोल और mind, and logos means science और branch of knowledge. So the psychology, what does psychology means? The psychology was meant to be a science or branch of knowledge that deals with soul or mind. अब आपको ये लिखना है कि पहला डेफिनेशन वर्ल्ड को ये मिला था, ध्यान रखना है कि वो साइंस का ब्रांच जो आपके सोल के बारे में जानने को देखता है या उसके बारे में बताता है, वो क्या है, उसके बारे में कि कैसे काम करता है, वो सब किसके अंदर पढ़ाई होती है? psychology के अंदर। अब आपके अंदर दिमाग में सही क्वेश्चन उठा है कि psychology में सोल क्या है। अच्छा सोल किसको बोलता हूँ कि मैं जो सोच रहा हूँ वो सोल है या सोल है क्या रियल में, तो ये भी देखेंगे आगे क्या है सब। तो देखिए सिंबल ऑफ psychology ये है, साई बोलते हैं इसे, ध्यान रखिए। आ, हमारे ट्राइडेंट जैसा दिखता है ये, ट्राइडेंट मतलब वो शिवा का ट्राइडेंट, तो सिमिलर है, लेकिन ये अलग है थोड़ा सा क्योंकि ये psychology के ब्रांच से दिखाता है। But later psychologist were not satisfied with the definition. To them soul was a difficult to study as it could neither be visualised nor could be described in concrete terms. देखिए बोला ना कि आप लोग के मन में सोल को लेकर क्वेश्चन जो उठा कि क्या सोल क्या है, तो वो उनके लिए भी उठा था सेम कि ये भाई सोल है क्या, देख तो सकते नहीं भाई पहले कि है कैसा, आ, अंदर से ऐसा दिखता है या सांप के जैसा है या पूरा खोखला है, है क्या सोल दिखने में कैसा। और ऊपर से अगर किसी एक का पर्सन सोल ऐसा बताता कोई दूसरा टाइप का सोल, तो ये माने कैसे। तो उसके बाद देखिए क्या आगे बढ़े हुए, both soul and mind are abstract concept. Abstract concept मतलब ख्याली है, ये फैंटेसी बोलते हैं ना, फैंटेसी है, रियल में एग्जिस्टेंस इनका नहीं है। ये हमारे को सोचने के लिए, जैसे कि आप ऑपरेशन करोगे किसी को खोल के जब डॉक्टर्स, तो उसके अंदर से पहले सोल को अलग करके बॉडी को अलग करके ऑपरेशन नहीं करते, सॉरी, सिर्फ बॉडी ही रहती है और बॉडी के ऑर्गन्स रहते हैं बस। वहाँ पे सोल नाम की चीज़ नहीं होती जिसको एनेस्थीसिया दे के सुला देते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो ये क्या था, एक एब्स्ट्रैक्ट टर्म था। तो क्या बोलते हैं, the rational sciences establish their facts from observation and experimentation. तो साइंस क्या करता है, जो रैशनल मतलब कि जिस पे हम लोग बिलीव कर पाए, फैंटेसी पे थोड़ी बिलीव करते हैं, हम बिलीव करते हैं फैक्ट पे।
तो फैक्ट वाली चीज़ों को जो हम लोग क्या करते हैं, कैसे बताते हैं, उसके को ऑब्जर्व करते हैं और एक्सपेरिमेंट करते हैं। जैसे ग्रेविटी में एप्पल गिरता है तो सामने दिखता भी है, ये दिखता भी है, प्लस उसको हम लोग बहुत सारी जगहों पे अप्लाई भी करते हैं एक्सपेरिमेंट के थ्रू। जैसे कि स्पेस रॉकेट, आप लोग अपने लोअर स्टैंडर्ड में पढ़े रहोगे, तो यहाँ पे हम लोग अप्लाई करके भी देखते हैं। If psychology is a science it must be based on some sort of observation and experimentation. और अगर हम psychology को बोलते हैं कि वो साइंस का, तो इसके पास भी ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन को ये सेटिस्फाई करना चाहिए। However neither soul nor mind can be observe. तो लेकिन ऑब्जर्वेशन के नाम पे भाई सोल कहाँ देखेंगे हम लोग? ऑब्जर्वेशन दिखता है कभी कि सोल है? नहीं, हम तो कहानियों में भी पढ़ रहे हैं सिर्फ कि सोल रात को आती है या वैसा होता है, कुछ भी तो नहीं पता। वी कैन नॉट सी और टच देम, जो मैंने स्टार्टिंग में बोला था, हम देख ही नहीं सकते, टच भी नहीं कर सकते। We can't describe its nature, मतलब कैसा है, सूखा है, गीला है या हवा है, क्या है वो, तो नेचर नहीं पता उसका। Nor can we say there it exist, और इवन हम लोग ये भी नहीं बोल सकते कि है भी कि नहीं भाई वो। Therefore the definition of psychology was modified. तो भाई पहले बोलने को तो बोल दिया कि it is a science और branch of knowledge which is which dealt with the study of the soul और माइंड, लेकिन भाई सोल क्या है, माइंड क्या है, दोनों नहीं पता। तो ये भाई इसको काम करते चेंज करते हैं, तो पब्लिक आदि बोलेगी क्या पकाऊ सब्जेक्ट है। हम्म, अब देखिए यहाँ मैं ये पार्ट भी कवर कर लेता हूँ। तो स्टडी ऑफ कॉन्शियस क्या होता है, कॉन्शियस मतलब क्या होता है, ये सब देखेंगे। In the late nineteen century, 1801 से लेके 1899 को बोलते हैं हम लोग नाइनटीन्थ सेंचुरी। तो ये देखिए 1879 के आसपास की बात चालू है, ठीक है, तो देखिए उसके नज़दीक है। सो लेट मतलब एंड की तरफ में। Century German physician and philosopher Wilhelm Wundt established first psychological laboratory at Leipzig University. Leipzig में बैटल ऑफ लिप्जिग हुआ था जहाँ पे नेपोलियन हार गया था। टू स्टडी ह्यूमन बिहेवियर आया, ह्यूमन बिहेवियर आ गया देखिए, ठीक है। कॉन्शियस, अभी हम लोग थोड़ा सोल से ऊपर उठे हैं। He introduce the term conscious experiment. Conscious word का मतलब क्या होता है, देखिए पहले देखिए, the term conscious experience refers to awareness of mental activities of an organism. जैसे कि आपको अभी कॉन्शियस क्या हो रहा है, अगर आपने कभी रास्ते पे चल रहे हैं, आप वॉक कर रहे हैं, तो आप जब लेफ्ट ले रहे हो तो आप कॉन्शियसली लेफ्ट ले रहे हो, या तो आप राइट ले रहे हो तो कॉन्शियसली आप राइट लेने का डिसीजन ले रहे हो। तो आप जब अवेयर हो चीज़ों के बारे में तो उसको बोलते हैं कॉन्शियस। तो जैसे कि अब देखिए, अब मैं चलता हूँ टेंशन में, स्ट्रेस में हूँ, कितना घर को मतलब घर का रास्ता आके चला भी गया और मैं चलता हूँ तो अन मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, मैं किस चीज़ के बारे में कॉन्शियस हूँ, अपने टेंशन के बारे में, अपने कुछ तो। लेकिन मैं अनकॉन्शियस किसके लिए गया कि मुझे घर तो जाना था, हाउस पे जाना था।
समझ रहे हैं? अनकॉन्शियस भी आगे आएगा, कॉन्शियस और अनकॉन्शियस। आपको अभी बता दूं कि हम जैसे मैं अपनी ट्वेल्थ के लेक्चर में भी मैंने बताया था कि अगर ऐसा मैं बना दूं कुछ ओशन टाइप का वाटर का अंदर से, तो ये ऊपर वाला पार्ट कॉन्शियसनेस है हमारा और ये नीचे वाला अनकॉन्शियसनेस है। कॉन्शियसनेस सिर्फ दस परसेंट बनता है, अनकॉन्शियसनेस नाइन्टी परसेंट बनता है। तो आप जो सोच रहे हो, जो कर रहे हो, वो आपकी बॉडी का सिर्फ दस परसेंट पार्ट है। नाइन्टी परसेंट चीज़ें आप बिना सोचे ही आपकी बॉडी करती रहती है। जैसे कि हमने साइंस में तो पढ़ा है कि ब्रीदिंग जो है या हार्ट की पंपिंग है या इनवॉलेंटरी है, हम अनकॉन्शियसली करते रहते हैं। इसी तरह से जो थॉट भी है हमारे टेन परसेंट से हम लोग सोच समझ के कर पाते हैं, बाकी नाइन्टी परसेंट जो पूरा है वो हम बिना सोचे ही कर देते हैं। ध्यान रखिए। तो सब लोग बोलते हैं सोच समझ के करना, तो वो क्या करते हैं, जो टेन परसेंट है ना उसको बढ़ा के ट्वेंटी करते रहते हैं, नीचे आते रहते हैं, थर्टी आते रहते हैं, फोर्टी फिफ्टी आते हैं। तो बोलते थे ना हमारे वेदों में कि अपने मन को शांत करो, अपने मन पे कंट्रोल ला। वो क्या बोल रहे थे, अनकॉन्शियस जो माइंड है आपका उस पर कितना कंट्रोल आप गेन कर सकते हो। ठीक है, इसके बारे में डिटेल में डिस्कशन करते जाऊंगा जैसे जैसे इसका टाइम आता रहेगा। The awareness includes stored mental impressions और representation of the past, present and future. क्या था स्टोर्ड मेंटल? मुझे घर का रास्ता पता था ना मेरा कि ये यहीं पे होना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं आगे चला गया, मेरा घर यहीं पे है। तो ये स्टोर्ड इन्फॉर्मेशन थी मेरे पास्ट की, और प्रेजेंट में मुझे यहाँ जाना था, फ्यूचर में यहाँ बैठ के खाना खाना था, तो ये सब गलत हो गया, मैं आगे जा रहा हूँ। तो अनकॉन्शियस, और कॉन्शियस मतलब समझ रहे हैं आप लोग बातों को, ठीक है। He conducted experiment on reaction time, perception and consciousness. After that psychology emerged as a science. अब जब एक्सपेरिमेंट कर दिए तो हो गया, और ऑब्जर्वेशन क्या किए कि मैं जो चीज़ें कर रहा हूँ ऑब्जर्व कर सकता हूँ, जैसे मैं रास्ते में आगे बढ़ गया तो ये ऑब्जर्वेशन ही हो गया ना, अगर आप देख रहे हो बाहर से तो। तो ये दो चीज़ उन्होंने कर दिया। तो एक्सपेरिमेंट में क्या क्या किया कि परसेप्शन क्या होता है और हमारा रिएक्शन टाइम क्या होता है। जैसे कि कुछ दिख रहा है मेरे को तो कितने देर बाद मुझे दिखता है, क्या दिख रहा है। और परसेप्शन क्या होता है कि मेरा दिमाग क्या समझ रहा है उसको। एक सेकेंड, हम्म, अब ये कोई समझिए नाइफ है, तो ये नाइफ किसी के लिए मर्डर का इंस्ट्रूमेंट भी दिख सकता है और किसी के लिए वेजिटेबल कटर भी दिख सकता है, या किसी के लिए बोलते हैं फ्रूट कटर भी हो सकता है। तो देखिए डेटा है क्या, नाइफ, कि नाइफ आपको दिया जाएगा, लेकिन आपका दिमाग कैसे परसीव कर रहा है इसको, परसीव, तो उसी को बोलते हैं परसेप्शन। फिर से मेरे दिमाग को ड्रॉ कर देता हूँ मैं, ठीक है, मेरा दिमाग समझिए आपके स्कल के अंदर, तो इसको जो डेटा जाता है, ठीक है, तो वो डेटा जब ये एनालाइज करता है तो एनालिसिस को परसेप्शन बोलते हैं।
ठीक है, और ये सिग्नल आपका ऑब्जर्वेशन के थ्रू जाता है, तो ये ध्यान रखना आपको। इसी इसे स्टिमुलेशन बोलते हैं, आपका ब्रेन उसके बाद रिएक्ट कर देता है, ठीक है, या इसी को बोलते हैं। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसमें हम लोग। तो ये तब से साइंस का एक पार्ट हो गया। तो हमारा इनके बारे में ध्यान रखिए कि इन्हें फादर ऑफ psychology बोलते हैं। ये मैं नेक्स्ट लेक्चर में ज़रूर बताऊंगा कि विल्हेम वुंट को फादर ऑफ psychology भी बोला जाता है, ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए हम लोग कोई बात नहीं, लेक्चर ऑलरेडी आप लोग के लिए क्रिस्पी रखने की कोशिश रहती है हमारी, तो 25-30 मिनट्स का हो चुका है। नेक्स्ट टाइम हम लोग जब मिलेंगे तो अनकॉन्शियस, देखिए यहाँ पे लिखा है जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या होता है, उससे भी आगे बढ़ेंगे हम लोग कि और सारी चीज़ें कैसे होती हैं, कॉन्शियस अनकॉन्शियस है कि और भी कुछ है, देखेंगे हम लोग। आप बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी आगे और सारे पार्ट आएंगे। और अगर आप लोग इसके बाद ना हमारे इंडियन वेदास के, हमारे इंडियन फिलोसफी के पार्ट हैं जहाँ पे हम लोग न्याय दर्शना के बारे में जानते हैं, न्याय दर्शना जिसमें बोलता है कि अगर आपको प्रमाण पता है तो आप अनुमान लगा पाते हो। फिर आपको योग के जो आप पहले हमारे इंडिया में योग को एकदम मिसकंसेप्चुलाइज कर लिया गया है, तो मैं आपको रियल में बताऊंगा कि होता क्या है इसका मतलब। दो बहुत सारे स्टूडेंट ऑलरेडी सोच रहे होंगे कि हमें तो पता है, हमें कुछ ज़रूरत नहीं, लेकिन आपके में जो थोड़े से 10-20% जो जानते भी उनके कुछ मिसबिलीफ्स होंगे कि रियल में ये वर्ड कहाँ से आया, इसका मतलब क्या था। योग का मतलब होता है प्लस, आपकी बॉडी और आपका माइंड जब प्लस हो जाता है तो उसको बोलते हैं आप योग कर रहे हो। चलिए कोई नहीं, लेक्चर में ये सब मैं नेक्स्ट अपने जब टाइम आऊँगा तो डिस्कस ज़रूर करूँगा। और अगर आपको मेरी ये कोशिश अच्छी लगी और आप मुझे अपना सपोर्ट दिखाना चाहें तो आपके पास जो तरीका है कि आप लाइक कर सकते हो, वीडियो को कमेंट कर सकते हो, ठीक है, और इसे अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना। और जो कुछ लोग अगर चाहते हैं कि मैं स्पेसिफिकली किसी टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए उनको एग्ज़ाम सेंटर से चाहिए या मतलब एग्ज़ाम ओरिएंटेशन से, तो वो आप मुझे ज्वाइन मेंबरशिप के थ्रू भी कर सकते हैं, ठीक है। जस्ट एक एक्स्ट्रा पर के, अदरवाइज मैं तो यूट्यूब पे हम लोग सब डाल ही देंगे आज या कल, सिर्फ ये किसको अगर जल्दी चाहिए तब, ठीक है। तो गाइज इसी आशा के साथ कि आप बने रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye and have a great and nice day ahead.